यह Triphala चूर्ण है। इसके बारे में आज मैं आपको कुछ बातें ऐसी बताऊंगा जो शायद आप नहीं जानते होंगे, क्योंकि इसको मैं कई सालों से इस्तेमाल कर रहा हूँ। और इस वीडियो के आखिर में मैं इसका जो है आपको सही रेट बताऊंगा कि इसका जो है सही रेट क्या होता है। एमआरपी तो सभी लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन ये हमें कितने का मिल सकता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो को आप जो है पूरा शुरू से आखिर तक देखिएगा, क्योंकि इसमें जो है आपको कई बातें ऐसी मिलेंगी जो आप जो नहीं जानते होंगे और उनसे आपका जो है फ़ायदा भी हो सकता है। मैं Rajendra Singh और आप देख रहे हैं चैनल Knowledge Aur Gyaan. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम ये जान लें कि Triphala चूर्ण क्या होता है। ये जो है एक आयुर्वेदिक जो है मेडिसिन है और इसको देखिए जो है आंवला, हरड़ और बहेड़ा तीनों को मिलाकर पीस कर जो है चूर्ण बनाया जाता है, तो वो जो है Triphala चूर्ण बनता है। ये जो है इसके फ़ायदे बहुत हैं। ये समझ लीजिए एक ऐसी आयुर्वेदिक मेडिसिन है जिसका जो है कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता और यह जो है हर एक आदमी खा सकता है। बस थोड़ा सा ध्यान देने वाली बातें होती हैं, उनको ध्यान में रख के आप इसको खा सकते हैं। इसके कई फ़ायदे हैं। इसके फ़ायदे मैं आपको बताता हूँ। मैं इसको जो है कई सालों से इस्तेमाल कर रहा हूँ। पहले मैं इसका छोटा डिब्बा लाता था और वो देखिए वो छोटा डिब्बा ये है। ये छोटा डिब्बा जो है ये होता है 120 ग्राम का। ये देखिए यहाँ लिखा होगा, अगर आप देख सकें तो यहाँ पे ये जो है 120 ग्राम लिखा है और ये पहले का है। तो ये जो है समझ लीजिए इसको मैंने ख़रीदा था 2020 में करीब। ये इसके ऊपर अट्ठावन रुपये लिखा है, अब ये महंगा हो गया है। तो और ये महंगा पड़ता था 120 ग्राम का अट्ठावन रुपये का। अब ये मैंने इसका जो है 500 ग्राम का, ये देखिए ये 500 ग्राम का है, ये 500 ग्राम लिखा है और ये एक सौ चौंसठ रुपये का है। लेकिन ये मुझे कितने का मिला ये मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊंगा। पहले इसे इसके जो है फ़ायदे हम लोग जान लें। इसका जो है देखिए ये एक तो पेट को साफ़ करता है। मैं भी उसी कब्ज़ के लिए खाता हूँ क्योंकि मुझे जो है थोड़ी सी बवासीर की दिक्कत थी, तो उसके लिए जो है ऐसा होना चाहिए, उसके लिए समझ लीजिए कि हमको कब्ज़ नहीं रहना चाहिए बवासीर में। तो बवासीर में जो है ये बहुत ही फ़ायदा करता है, नंबर एक। और दूसरा जो ये है पेट के सारे रोगों में, बल्कि पेट का कोई भी रोग है, आपको दिक्कत है पेट में, तो सब में ये फ़ायदा करता है। शरीर की शक्ति बढ़ाता है, एसिडिटी को दूर करता है, गैस को जो है दूर करता है और हज़ारों बीमारियों में ये जो है लाभदायक है। इसको बल्कि एक समझ लीजिए मेडिसिन नहीं, इसको एक जो है अमृत कहते हैं कि आयुर्वेद का ये अमृत है और इसको हर आदमी को खाना चाहिए।
यह Triphala जो है हमारे पाचन को मजबूत करता है, कब्ज को दूर करता है, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाता है और आँखों की रोशनी में भी जो है ये जो है बेहतर होता है, आँखों की रोशनी को भी बढ़ाता है, खून बढ़ाता है और खून को साफ़ भी करता है। और यहाँ तक कहा गया है कि बल्कि ये जो है कैंसर में भी लाभदायक है। लेकिन ज़्यादातर लोग जो है इसको पेट के लिए ही खाते हैं कि जैसे पेट में दिक्कत है, कब्ज है, तो उसको दूर करने के लिए ही Triphala खाया जाता है। और इसके फ़ायदे तो इतने हैं हज़ारों कि अगर मैं बताऊं तो ये वीडियो बहुत ही छोटा पड़ेगा, टाइम कम पड़ जाएगा। तो आप ये समझ लीजिए कि ये जो है एक आयुर्वेदिक का अमृत के समान जो है एक मेडिसिन है, इसको हमको रोज़ जो है खाना चाहिए। मैं ये डाबर का ख़रीदता हूँ, आते तो ये कई कंपनियों में है, लेकिन डाबर का ही मुझे सूट करता है। और इसका खाने का तरीका जो है, इसको जो है अगर आपको कब्ज़ है तो रात में रात में आधा या एक चम्मच आप जो है खा के ऊपर से गर्म पानी पी लें, या फिर गर्म पानी में मिला के आप जो है इसको खाएं, तो वो बहुत फ़ायदा करता है। सुबह आपका जो है पेट एकदम साफ़ हो जाएगा और पेट साफ़ होगा तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। इसे आप जो है दिन में केवल एक ही टाइम खाएं, या तो रात में आप जो है गर्म पानी के साथ खा लें अगर कब्ज़ की शिकायत है। और अगर वैसे आप इसका जो है इसके जो वैसे अगर आप जो है फ़ायदा लेना चाहते हैं इससे, तो आप सुबह जो है नाश्ता करके, सुबह नाश्ता करके उसके बाद भी जो है आधा चम्मच आप खा सकते हैं, ऊपर से आप जो है पानी पी लें तो भी आपको फ़ायदा करेगा। लेकिन मैं इसको जो है एकदम डेली नहीं खाता कि मतलब जो है रोज़ खा रहा हूँ महीनों तक। मैं इसको जैसे हफ्ता दस दिन खाता हूँ, उसके बाद जैसे सही हो जाता है कब्ज तो इसको छोड़ देता हूँ। फिर जो है थोड़े दिनों बाद फिर जो है इसको खाना शुरू करता हूँ। तो बीच बीच में गैप दे के खाता रहता हूँ, जिससे कि जो है मेरा जो है तबीयत भी ठीक रहे और साथ में ये नुकसान भी ना करे। और इसको लगातार खाने से होगा तो कुछ नहीं, ये नुकसान नहीं करेगा, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। लेकिन जो है बीच बीच में छोड़ने से ये रहता है कि हमको पता रहता है कि हमको फिर से दोबारा कब्ज हो रही है कि नहीं, या हमारा पेट जो है एकदम सही अपने आप और चल रहा है, पेट में कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको आप भी ऐसे खा सकते हैं कि आप इसका ये बड़ा डिब्बा ले के आप जो है रात में खाएं अगर कब्ज की शिकायत है, नहीं तो दिन में भी खा सकते हैं, क्योंकि इसके हज़ारों ही फ़ायदे हैं। आयुर्वेद में सबसे अच्छा ये माना जाता है और बहुत ही बढ़िया। इसमें तीनों चीज़ें जो मिली हैं, आंवला, आंवला तो कहते हैं कि अगर आप आंवला जो है खाना खाने के बाद वैसे ही खा रहे हैं, रोज़ का आधा या एक आंवला खा रहे हैं, तो वो समझ लीजिए इतना फ़ायदा करता है कि आपको और कोई मल्टीविटामिन खाने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप आंवला का सेवन रोज़ कर रहे हैं तो मल्टीविटामिन खाने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, वो सारे आपके विटामिन उसी में होते हैं, सब आपको जो है शरीर को जो जो विटामिन चाहिए वो आंवला पूरा कर देता है।
और हरड़ जो होती है वो पेट साफ़ करने के लिए बहुत अच्छी होती है। हरड़ बहुत लाभदायक है। हरड़ तो वैसे ही लोग पीस के रात को खाते हैं। और साथ में बहेड़ा, बहेड़ा भी बहुत ही लाभदायक होता है हमारे लिए। तो तीनों चीज़ें बहुत ही अच्छी हैं। इसके ऊपर ये देखिए लिखा भी है मात्रा इसकी आधा या एक चम्मच। इसको जो है जल अथवा, ये देखिए जल अथवा छाछ के साथ जो है दिन में दो बार या चिकित्सक के निर्देशानुसार, लेकिन मैं इसको एक ही बार लेता हूँ, रात में सोने से पहले एक बार एक चम्मच ले लिया। और इसका जो आप ये देख रहे हैं कि एक सौ चौंसठ रुपये रेट लिखा है, तो इसका भी मैं आपको अभी बताता हूँ कि ये मुझे कितने का मिला है और इसके ऊपर कितनी छूट मिली है। ये देखिए, ये अभी मैंने लिया है करीब दस दिन पहले, अभी ये बंद है, इसकी सील खुली नहीं है। ये देखिए ऊपर से मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए अभी ये पैक है, बंद है। और इसको जो है ये देखिए एक सौ चौंसठ लिखा है और इसका ये देखिए ये भी लिखा है चार दो हज़ार इक्कीस को ये बना था और ये अभी ये चलेगा तीन दो हज़ार तेईस तक। तो आज डेट है अभी जनवरी दो हज़ार बाईस है, तो ये साल भर, अभी साल भर से ज़्यादा ही है इसका टाइम। तो मैं इसको आराम से खाता रहता हूँ। रात में एक चम्मच जो है हफ्ता भर खाया, फिर थोड़े दिन छोड़ दिया, फिर खाया। इस तरीके से मुझको तो काफ़ी फ़ायदा मिलता है। आपको जैसे सही लगे वैसे आप खा सकते हैं। और इसके ऊपर ये देखिए लिखिए, कब्ज दूर करने में सहायक है, हाजमा सुधारे एवं जो है आँखों के लिए भी लाभदायक है। इसमें जो है थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात और भी है कि ये कुछ लोगों को जो है नहीं खाना चाहिए या फिर डॉक्टर की सलाह से ही खाना चाहिए। ये नहीं कि हर एक आदमी जो है इसको ख़रीदे और जो है खाना शुरू कर दे। कुछ लोगों को नुकसान भी थोड़ा बहुत पहुंचा सकता है। वो किन किन लोगों को, तो नंबर एक तो ये है कि सबसे पहले जो छोटे बच्चे होते हैं पाँच साल तक के, छोटे बच्चे पाँच साल तक के होते हैं, उनको जो है बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं देना चाहिए, क्योंकि उनका पेट नाजुक होता है और ये पेट साफ़ करने में जो है सहायक होता है, बहुत तेज़ी से पेट साफ़ करता है। और अगर उन बच्चों को हम जो है अपने आप ही दे दें इसको एक चम्मच रोज़ का, तो हो सकता है उनको जो है लूज़ मोशन हो जाए, उनको दिक्कत हो जाए। छोटे बच्चों को, पाँच साल से छोटे बच्चों को अगर ये देना हो तो थोड़ा सा डॉक्टर से आप सलाह ले लें। और दूसरी बात ये है कि बड़े लोगों को भी उनको नहीं खाना चाहिए जिनको जो है अपने आप ही उनका पेट साफ़ होता रहता है और जल्दी जल्दी जो है वो मतलब लूज़ मोशन उनको लग जाते हैं। थोड़ा सा ही खाया तो उसको जो है लूज़ मोशन लग गए। कई लोगों को तो जो है दिन में कई कई बार जो है जाना पड़ता है लैट्रिन के लिए, तो वैसे लोगों को भी ये रात में नहीं खाना चाहिए। और तीसरा ये है, तीसरा ये जो है गर्भवती महिला होती हैं उनको ये नहीं खाना चाहिए, क्योंकि जो है ये पेट बहुत तेज़ी से साफ़ करता है। तो ये थोड़ा सा प्रिकॉशन रखना चाहिए। बाकी आम आदमी जो है वो इसको खा सकता है, रात में खाए चाहे सुबह खाए, गर्म पानी से ज़्यादा फ़ायदा करता है कब्ज में।
मैं इसे जो है इसलिए खाता हूँ कि मुझको कब्ज से बचना है। मुझे 2015 में बवासीर की शिकायत हुई थी, काफ़ी दिक्कत हुई थी। तो डॉक्टर ने कहा था कि आप जो है बिल्कुल आपको कब्ज नहीं होना चाहिए, कब्ज से ही बवासीर शुरू होता है। तो बाकी चूर्ण चूरन जो आते हैं कब्ज को दूर करने वाले, वो सौ सौ ग्राम के आते हैं और सौ डेढ़ सौ रुपये के, तो वो महंगे भी पड़ते हैं और उनमें पता नहीं क्या क्या मिला होता है। तो Triphala एक ऐसी चीज़ है कि पेट साफ़ करने के अलावा ये जो है बाकी भी बहुत फ़ायदे देता है। जब हम इसको खाते हैं तो पेट साफ़ तो करता ही है और बाकी भी शरीर को ताकत देता है और समझ लीजिए कई बीमारियों से बचाता है। तो इसलिए मैंने जो है Triphala खाना शुरू किया। पहले ये छोटा डिब्बा लेता था मैं, तो ये पड़ता है महंगा, 120 ग्राम जो है ये इस समय तो करीब साठ पैंसठ रुपये का है 120 ग्राम जो है। और अब जो है फिर मैंने बड़ा डिब्बा लेना शुरू किया, ये 500 वाला, ये एक सौ चौंसठ रुपये का है। इस पर मुझको जो है छूट मिली, और छूट कितनी मिली है ये भी मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको कब्ज की शिकायत रहती है तो समझ लीजिए कि आपको Triphala चूर्ण खाने से बहुत ही लाभ मिलेगा। और रात को इसको खाइए, गर्म पानी के साथ खाइए। सोने से पहले, खाना खाने के बाद जब आप सोने लगते हैं तो इसका आधा चम्मच ले लीजिए या एक चम्मच ले लीजिए, मैक्सिमम एक चम्मच, और गरम उसको खा के ऊपर से गर्म पानी पी लीजिए या फिर गर्म पानी में मिला के फिर आप जो है खाइए। तो उससे सुबह जो है आपका पेट भी साफ़ होगा और साथ में आपको दिन भर चुस्ती रहेगी, क्योंकि जो है ये आपको मैंने बताया है कि बहुत ही फ़ायदा करता है कई बीमारियों में। और अब मैं आपको बताता हूँ कि इसका जो है ये क्या रेट है सही, और मुझको इस पे कितनी छूट मिली है और आपको भी कितने का ये मिल सकता है, कैसे, वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए इसके ऊपर ये जो है एक सौ चौंसठ रुपये लिखा है ना, तो ये मेडिकल वालों को ये जो है समझ लीजिए ये Triphala चूर्ण के ऊपर मुझको पता चला था कि 20 से 25 परसेंट तक जो है 30 परसेंट भी इनको जो है छूट मिलती है। तो अगर आप किसी मेडिकल शॉप से कुछ नहीं कहेंगे तो हो सकता है वो आपको एक सौ चौंसठ का है ये तो एक सौ साठ का दे दे या एक सौ चौंसठ पूरे ही ले। तो उसको कहिएगा कि आप जो है इसके ऊपर भैया हमको छूट दीजिए, टेन परसेंट छूट तो सभी लोग देते हैं। तो टेन परसेंट छूट हमारे यहाँ एक है मेडिकल वाला, वो हमको वैसे ही दे देता है। तो उसने मुझको ये डेढ़ सौ रुपये का कहा, तो मैंने कहा यार दस परसेंट पूरी छूट दो ना। तो फिर उसने मुझको कहा कि आप जो है एक सौ पैंतालीस दे दीजिए। तो ये मुझको जो है समझ लीजिए वन सिक्स फोर लिखा है, तो ये मुझको जो है one four five, one forty five का मिला है। तो लगभग उन्नीस रुपये इसमें जो है छूट मिली है। और अगर आप नहीं कहेंगे तो हो सकता है कोई दुकानदार आपको जो है ये पूरा ही उसमें एक सौ चौंसठ रुपये इसके जोड़ दे और छूट ना दे। तो एक सौ पैंतालीस रुपये में पाँच सौ ग्राम काफ़ी सस्ता पड़ा है। और अभी इसमें डेट भी बहुत है। मेडिसिन कोई भी ख़रीदते हैं तो एक्सपायरी तो आप ज़रूर देखते ही होंगे और उसका रेट भी देखिए। और अगर दुकानदार अपने आप छूट नहीं दे रहा तो उससे कहिए कि हमको जो है टेन परसेंट छूट दीजिए इसके ऊपर।
अगर आपको दुकानदार वो जो है आपके कहने पे भी जो है छूट नहीं दे रहा तो आप अपने एरिए की दूसरी दुकान से भी पता कर सकते हैं कि वो कितनी छूट दे रहा है। टेन परसेंट तो मिनिमम छूट मिलती ही है, क्योंकि ज़्यादातर जितनी भी मेडिसिन होती हैं उनमें उनको काफ़ी फ़ायदा होता है, तो कई दुकानदार तो अपने आप ही टेन परसेंट छोड़ देते हैं और कहने से थोड़ा बहुत और कम कर देते हैं, जिससे कि आपको जो है काफ़ी कम रेट में अच्छी चीज़ मिल जाती है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको जो है अच्छा लगा हो, इससे आपकी थोड़ी Knowledge बढ़ी हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और जो है हमारे जो है आई बटन को ज़रूर दबाइएगा ऊपर, तो उससे आपको हमारे अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिलेंगे। मैं Rajendra Singh और आप देख रहे थे चैनल Knowledge Aur Gyaan. नमस्कार, जय हिंद।